विरिंदावन और गोत स्क्री घटना फिर सामने आई है जों गोरक्षकों ने 35 गोवन्स को गोत स्क्रों से मुक्त कराया है अखिल भारते वरिंदावन गोरक्ष समिती के अध्यक विकास पंडित के मताबिक गोरक्षकों की टीम के साथ रोजाना की तरह नाका लगाये हुए थे इसी बीच उन्हें गोवन से भरा कंटेनर आता हुआ दिखाए दिया जब उन्हें ने कंटेनर को रुकवाने का प्रयास किया तो चालक कंटेनर को तेजी से भगाने लगा वह इसके साथ चल रहे हुआ इसकार प्युकारी में सवार तसकरों में से एक न उन पर फायर किया इसमें वो बालबाल बच गए इसके बाद उन्होंने पीशा करते होगे हाईवे स्थेतनियती होस्पिटल के सबीब दो तसकर सहीत कंटेनरों को पकल दिया और तसकरों को पुलिस के हवाले कर दिया व्रिन्दावन के मत्वा रोड इस्थित वासले ग्राम में 31 मई को सुबह 11 बजे वासले कोविट केर सेंटर का शुबारम केंद्रिय मंत्री पीवश्कोविल के द्वारा किया जाएगा ये होस्पिटल विश्व का पहला मॉडल कोविट होस्पिटल होगा साथवी रितंबरा ने बताया कि ये होस्पिटल 100 बैडों का होगा फिलहाल 40 बैड के साथ ही इसकी शुरुवात की जा रही है वासले कोविट केर सेंटर अगामी एक पकवारे के अंतराल में जर्नल स्पताल के रूप में कारे करेगा अस्पताल में एलोपेथी के साथ साथ आयरुवेग, नेच्रोपेथी, मानसिक प्रसंद नता और आत्मिक बल का सामयवेश कर लोगों को स्वस्थ करने का प्रयास किया जाएगा काना की नगरी से जुड़ी हर छोटी बड़ी खबर पर है हमारी पैनी नजर जुड़िये समचार सिटी 24 के साथ सब्सक्राइब करें, लाइक करें और भाएं सबसे पहले लेटेस्ट अबडेट